शरणागति या आत्मसमर्पण कोई सामान्य शब्द नहीं है। सामान्यतया लोग थोड़ा सा अगर भक्ति मार्ग में या ईश्वर की ओर बढ़ने का प्रयत्न करते हैं तो वो उनके मुख से एक शब्द निकलता है कि हम शरणागत हो गए हैं, हमने सबर समर्पित कर दिया है अपने आप को। लेकिन जब तक व्यक्ति योग मार्ग की, यानी वेदांत की कहें, वे योग मार्ग की कहें कि एक शिक्षा को गहराई से न समझ सके, नहीं जान सके, तब तक वो शरणागति की परिभाषा को गलत ले लेता है। वो समझता है कि मैं बिल्कुल अक्रिय हो जाऊँ, अपने जो दैनिक जीवन के कर्तव्य हैं उनसे विमुख हो जाऊँ। एक प्रकार का कहें कि ये तमोगुण में उछल जाना है या रजोगुण में, रजोगुण भी नहीं कहें, केवल तमोगुण में आ जाना है, निष्क्रिय हो जाना है। शरणागति का तात्पर्य है कि जो भी ईश्वर ने हमें दिया, हमें दिया है, जैसे कि ये शरीर दिया है, मन दिया है, बुद्धि दी है, इंद्रियाँ दी हैं, अहंकार दिया है, और ये पूरा जो जगत है वो दिया हुआ है। इनका जो, जो उद्देश्य है कि वो है अपने मूल स्वरूप आत्मन को जानना, पहचानना या, या आत्म साक्षात्कार। और बिना इन उपकरणों के वो आत्म साक्षात्कार प्राप्त नहीं कर सकता है। अगर इन उपकरणों का अगर वो सही से उपयोग नहीं कर रहा है तो उसे शरणागत नहीं कहते हैं। भौतिक जगत में भी अगर किसी हम कोई कार्य करते हैं तो हमें अपने ये विभिन्न उपकरणों का प्रयोग करना पड़ता है, जो बाहरी उपकरण है और भीतरी उपकरण हैं। लेकिन जो उसे एक महान उद्देश्य है जीवन का, जहाँ की पूर्ण शांति प्राप्त होती है, उसके लिए क्या इन उपकरणों का प्रयोग नहीं करेंगे? तो अपने विवेक का प्रयोग करना, बुद्धि को ईश्वर की ओर, बुद्धि को तीक्ष्ण करना, यानी बुद्धि से ज्ञान मार्ग को ठीक से समझने का प्रयत्न करना, भक्ति मार्ग से अपनी भावनाओं को शुद्ध करना और मन को इधर उधर नहीं भटक भटकाते हुए केवल एकाग्रत करना, वन पॉइंटेडनेस। और जो शरीर के जो विभिन्न अंग हैं इनके माध्यम से सेवा कार्य में संलग्न रहना, जिससे कि चित्त शुद्धि हो सके और अहंकार को, तामसी अहंकार को राजसी अहंकार की ओर मोड़ते हुए फिर उसे सात्विकी अहंकार बना देना। सात्विकी अहंकार का तात्पर्य है कि वो अब जो भी उससे प्राप्त होता है, जो भी वो कर रहा है, उसका श्रेय वो अपने ईगो को नहीं देता है। न अहंकार को श्रेय दिया जा सकता है।
इसलिए अपने अहंकार को विनम्र बनाते हुए, यानी कि सात्विकी बनाते हुए, और अपने दैनिक जीवन के जो भी कर्तव्य कर्म हैं उनको सुचारू रूप से करते हुए, जो सात्विकी कर्म है, ये नहीं कि जो अनाचार वाले कर्म हैं या जो धर्म से रहित कर्म हैं, जो पापाचार कर्म हैं, उनसे उनसे विमुख हो, हो कर करके जो जो कर्म हमें चित्त शुद्धि कराते हैं, उस, उन कर्मों को सुचारू रूप से करते रहना, यानी अपने जीवन को बिल्कुल क्रियाशील बनाए रखना। और यही मार्ग कहलाता है शरणागत हो जाना। शरणागति या आत्मसमर्पण में अगली जो पहचान है, वो कभी भी अपने किसी भी कार्य के लिए श्रेय नहीं, अपने आप को, अपने अहंकार को श्रेय नहीं देता है। हनुमान जी ने लंका जलाई थी और कहें कि हनुमान जी अगर नहीं होते तो सीता जी की खोज नहीं हो पाती, लेकिन हनुमान जी ने कभी भी अपन, अपना राम जी के आगे या किसी के आगे उसका श्रेय अपने आप को नहीं दिया। वो विनम्र भाव से निरंतर भगवान के चरणों में ही बैठे रहते थे। यानी शरणागति से भक्त का जो जीवन है वो सरल हो जाता है, विनम्र हो जाता है, लगनशील वाला बन जाता है। उसमें जो आसुरी गुण हैं, जैसे किसी का अपमान करना है या द्वेष करना है, ईर्ष्या रखना है, शोक है, चिंता है, वो धीरे धीरे उसके भीतर से ये जो आसुरी गुण हैं ये भी समाप्त होने लग जाते हैं। और पूर्ण शरणागति में फिर इनका पूर्ण रूप से अभाव हो जाता है। तो शरणागति का तात्पर्य है ध्यान योग का अभ्यास करते हुए मन को एकाग्रत करना, यानी मन को शुभ विचारों में लगाना। भक्ति योग के माध्यम से जो अशुभ विचार हैं, अशुभ भावनाएँ हैं, उनको शुभ भावनाओं में परिवर्तित करना। जैसे अगर हिंसा है तो उसके बदले प्रेम और भी हैं। और बुद्धि को तीक्ष्ण बनाते हुए कि मेरा स्वरूप क्या है, मेरे जीवन का लक्ष्य क्या है, और जो अन्य अंग हैं शरीर के, उनके माध्यम से जो भी कार्य करें उनको ईश्वरार्पण कर दें। ये भावना तुरंत नहीं आती है, तो शरणागति या आत्मसमर्पण तुरंत फुरत नहीं हो जाता है, एक दिन में नहीं आ जाता, एक, एक वर्ष में नहीं आ जाता है। जितना अधिक हम अपने जीवन को सरल बनाएंगे, जप का अभ्यास करेंगे, यानी साधना मार्गों को पकड़ेंगे, उतना ही अधिक शरणागति की मात्रा बढ़ते जाएगी और जितनी अधिक शरणागति की मात्रा बढ़ते जाएगी उतना ही मन के जो कलमश हैं वो दूर होते जाएंगे, उतना ही अहंकार विलीन होते जाएगा और उतनी ही चिंताएं मन से दूर होने लगेंगी। और उसी क्रम के अनुसार में <laughs> राग द्वेष भी जो है धीरे धीरे मिटने लगेगा।